तो दोस्तों, बच्चे हमेशा कुछ ना कुछ नया खाने की डिमांड करते हैं और हम हमेशा सोचते हैं कि क्या बनाएं जो हेल्दी भी हो और टेस्टी भी हो। तो आज मेरे साथ इस वीडियो में बने रहिए और सीखिए आटे से बनी हुई बहुत ही हेल्दी और टेस्टी रेसिपी जो कि बच्चों को बहुत पसंद आएगी। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। यहाँ बिना तेल के हम आटे से एक हेल्दी ब्रेकफास्ट बनाएंगे या स्नैक में भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले एक पैन ले लीजिए। पैन के अंदर थोड़ी सी ग्रीन चिली डालिए और अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दीजिए। अदरक लहसुन के पेस्ट की जगह आप अदरक को ग्रेट करके और लहसुन को बारीक काट कर भी डाल सकते हैं। अब इसे अच्छे से मिक्स कीजिए और यहाँ पर ये दोनों चीज़ें हमने अच्छे से मिक्स कर ली हैं। तो इसमें कुछ वेजेस डालिए। तो अभी मेरे पास यहाँ पत्ता गोभी और कैप्सिकम ही थी तो मैं वही दोनों ले रही हूँ। आप यहाँ गाजर भी डाल सकते हो, बीन्स भी डाल सकते हो, अपनी पसंद की जो भी पसंदीदा सब्जियाँ हैं वो यहाँ डाल दीजिए, क्योंकि ये जो नाश्ता है ना बहुत टेस्टी बनने वाला है। तो बच्चों को तो बहुत पसंद आएगा और बिल्कुल इंस्टेंट तरीके से हम बनाएंगे, बिल्कुल ज़्यादा ताम झाम की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हल्का सा सौटे करेंगे, फिर इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार, थोड़ी सी काली मिर्ची का पाउडर डाल देंगे। फिर हम इसमें डाल देंगे सभी की फेवरेट शेज़वान चटनी और इसे डालकर अच्छे से मिक्स करेंगे। तो एक चम्मच जितनी चटनी मैंने यहाँ डाली है और अच्छे से मिला लीजिए और बस हमारा ये जो मिक्सचर है ना बिल्कुल तैयार है। तो देखा ना कितना हेल्दी, कितना टेस्टी है और Bina Oil के मैंने आपको बोला है कि हम इसे कोई फ्राई वगैरह नहीं करेंगे और बहुत टेस्टी बनाएंगे। अब ये बिल्कुल रेडी है। तो इसमें थोड़ा सा धनिया पत्ता भी डाल देते हैं, ये ऑप्शनल है। और चलिए फटाफट से इसे निकाल के हल्का ठंडा करेंगे। तो फिलिंग हमारी तैयार हो गई। अब हम देख लेते हैं आटे से, इस आटे को एक बार अच्छे से और गूंथ लेंगे और यकीन मानिए दोस्तों ये बहुत बढ़िया, बहुत ज़बरदस्त बनेगा। तो यहाँ देखिए इसको मैंने बिल्कुल सॉफ्ट लगाया हुआ है, ये आटा जो है बिल्कुल सॉफ्ट है। तो फटाफट से इसकी हम छोटी सी एक लोई बना लेंगे और इसे आटे से अच्छे से कोट कर लेंगे। अब हम इस छोटी सी लोई को अच्छे से बेलेंगे पूरी की साइज़ में। तो यहाँ पर आप छोटा या बड़ा जैसा पसंद करें वैसा बेल सकते हैं। और यहाँ पर एक बड़ी रोटी बनाकर इसे पीसेस में काट के भी इस तरीके की लोई रेडी कर सकते हैं। तो ये आपके ऊपर है आपको कैसे बनाना है। तो ये बिल्कुल रेडी हो गई है। तो देखिए हमारी ये बेलकर तैयार है और अब इसके अंदर हम अपनी फिलिंग भरेंगे। तो यहाँ मैं एक चम्मच जितनी फिलिंग डालकर इसे बीच में रख लेती हूँ और इसे हम एक तरफ से फोल्ड करना शुरू करेंगे। तो देखिए इस तरीके से आपको ऐसे प्लेट्स बनाते जाना है। देखा आपने किस तरीके से हमें इसे फोल्ड करना है, बहुत सिंपल तरीका है इसे बनाने का और आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो बस इसे अच्छे से फोल्ड कर लीजिए और हमारा ये आटे से बना हुआ टेस्टी मोमो बिल्कुल तैयार है। जी हाँ, एक बार ट्राई तो कीजिए, आप मैदा का बना हुआ मोमो खाना भी भूल जाएंगे। तो ये मेरा इंस्टेंट तरीका है, आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और किस किस को मोमोज़ खाना पसंद है ये भी कमेंट करके बताना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो यहाँ पर देखिए एक और मोमो मैं आपको भर के दिखा देती हूँ। तो बिल्कुल इसी तरीके से मैंने इसे पतला बेल लिया और अब हम इसके अंदर फिलिंग रखेंगे। फिलिंग रखकर इस तरीके से आपको धीरे धीरे इसे फोल्ड कर लेना है और ये लीजिए हमारा मोमो बिल्कुल तैयार है। तो ढेर सारे मोमो इसी तरीके से बनाकर तैयार कर लेते हैं। तो लीजिए ढेर सारे मोमोज़ बिल्कुल तैयार हो गए हैं। अब फटाफट से एक इस तरीके की जिसमें काफ़ी सारे छेद हो वो वाली छन्नी लीजिए और इसके अंदर ऑयल लगाइए। ऑयल को अच्छे से चारों तरफ लगा दीजिए और उसके बाद इसमें मोमोज़ को रख लीजिए। ये वाली जो छन्नी होती है हर किसी के घर में अवेलेबल होती है, लेकिन अगर आपके पास नहीं है तो टेंशन की कोई बात नहीं है, आप यहाँ इडली का स्टैंड यूज़ कर सकते हो। अब यहाँ पर एक भगोने में मैंने पहले से ही पानी को बॉईल कर लिया था, देख रहे हैं आप, इस तरीके से अच्छा सा पानी उबलना चाहिए। उसके ऊपर ही आपको ये जो छटनी है यानी छन्नी है इसे रखना है और स्टीमर तरीके से इसे बना लेना है, क्योंकि हम यहाँ घरेलू तरीके से इसे बनाने वाले हैं। तो अगर आपके पास मोमो स्टीमर नहीं है तो इस तरीके को यूज़ करके स्टीम कीजिए। अब 10 मिनट हो गए हैं, देखिए मोमो अच्छे से बनकर रेडी हो गए हैं। बहुत ही बढ़िया टेस्टी मोमो बने हैं। और यहाँ पर आप थोड़ा सा रेडिश देख रहे हो ना, ये हमने जो मोमो चटनी डाली ना शेजवान वाली, उसके वजह से अंदर की फिलिंग का कलर दिखाई दे रहा है आपको। तो ऐसा बिल्कुल मत समझना कि आटे के मोमोज़ अच्छे नहीं बनते। देखो पास से दिखा देती हूँ, बहुत ज़बरदस्त बने हैं। इसकी लेयरिंग देखो बहुत परफेक्ट आई है। और बस फटाफट से इसे शेजवान चटनी या जो मोमोज़ वाली चटनी होती है उसके साथ सर्व कीजिए। और साथ में आप चाहे तो मेयोनीज़ के साथ भी सर्व कर सकते हैं। ऊपर से चाट मसाला भी डाल सकते हैं और भी ज़्यादा चटपटा टेस्टी लगेगा। इसे फ्राई करके भी खा सकते हैं और यहाँ पर इसे आप अलग से एक सॉस रेडी करके उस सॉस के साथ भी बना सकते हैं। तो अगर आपको ये मोमोज़ को अलग-अलग तरीके से खाना पसंद है और आप इसकी और रेसिपीज़ सीखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और आपका फेवरेट मोमो कौन सा है ये भी कमेंट करके बताना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो देखिए कितने परफेक्ट बने, बहुत टेस्टी बने हैं दोस्तों। जल्दी से इंस्टाग्राम फेसबुक पे भी फॉलो कीजिए।